में जाति आधारित गणना का आज रिपोर्ट पेश किया गया है और रिपोर्ट पेश करने के बाद डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने बयान दिया है। तेजस्वी यादव ने आज के दिन को ऐतिहासिक दिन बताया है और नीतीश कुमार ने 2 अक्टूबर यानी कि गांधी जयंती के मौके पर आज जो है वो जाति आधारित गणना का रिपोर्ट सार्वजनिक किया गया है। और आज जब रिपोर्ट सार्वजनिक किया गया है उसके बाद अब डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव पहुंचे हैं एक अन्य मार्ग मुख्यमंत्री से मुलाकात करने। तस्वीरें आपके स्क्रीन पर है किस तरीके से डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव जो है वो यहाँ पर पहुंचे हैं। जाति आधारित गणना को की जो रिपोर्ट है उस रिपोर्ट को लेकर जो चर्चा है वो तेज हो गई है, क्योंकि चुनाव से पहले ये जो रिपोर्ट पेश किया गया है ये अपने आप में एक बड़ा जो कहा जाए कि एक कहा जाए कि ये बड़ा पासा होगा। और अब एनडीए इसको लेकर क्या जो कहा जाए कि सवाल का जवाब देगी। कई तरीके से विरोध भी किया जा रहा है, लेकिन विरोध का कोई तर्क नहीं है। बता दें आपको कि गिरिराज सिंह ने जो बयान दिया है, गिरिराज सिंह ने कहा है कि इन लोगों को जाति आधारित गणना का रिपोर्ट नहीं बल्कि इनको अपने सैंतीस तीस साल का जो रिपोर्ट है वो पेश करना चाहिए। अब ऐसे में अब डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की मुलाकात एक अन्य मार्ग में चल रही है। तेजस्वी यादव अभी अभी पहुंचे हैं यहाँ पर मुख्यमंत्री से मुलाकात करने के लिए। आपको बता दें कि तेजस्वी यादव ने आज के दिन को ऐतिहासिक दिन बताया है, तो वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आज के दिन को जो कहा कि 2 अक्टूबर गांधी जयंती है और गांधी जयंती के मौके पर आज बड़ा जो काम है वो किया गया है। बिहार में जाति आधारित गणना का रिपोर्ट पेश किया गया है। जाति आधारित गणना को लेकर पहले से ही लगातार सियासत जारी था और वैसे में रिपोर्ट को जारी करना, सम्राट चौधरी भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं, वो लगातार इस तरह की बात को कह रहे थे कि जो रिपोर्ट है वो पेश करना चाहिए। ऐसे में आज जब 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के अवसर पर रिपोर्ट को पेश किया गया है तो तमाम जितने भी लोग हैं वो इसको लेकर सवाल खड़े तो कर रहे हैं, लेकिन सवाल का जो कहा जाए कि जवाब है वो उस तरीके का समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि जो बातें जो रिपोर्ट में कहा जा रहा है, जो रिपोर्ट में संख्या बल दिया गया है अलग-अलग जातियों का और अलग-अलग धर्म का भी जो है वो रिपोर्ट सौंपा गया है। बात की जाए कि जो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, इन तमाम लोगों के परसेंटेज बताए गए हैं और इतना ही नहीं, परसेंटेज के साथ साथ जो है वो जातियों के परसेंटेज बताए गए। भूमिहार, राजपूत, यादव में कई जो जातियां हैं तो वो तमाम लोगों का जो है हमने आपको वो जो परसेंटेज है वो बताया है, कितना परसेंट का कौन है। ये जाति हमने बताई है, भूमिहार हो, राजपूत हो, यादव हो, कुर्मी हो, तो तमाम का परसेंटेज भी सामने आया है। दो परसेंट कुर्मी है, दो परसेंट भूमिहार है, तीन परसेंट राजपूत है और ब्राह्मण भी तीन परसेंट है, तो लगभग, और यादव की अगर बात की जाए तो वो चौदह परसेंट है। ऐसे में अब जो रिपोर्ट आई है उस रिपोर्ट के बाद मुख्यमंत्री से जो है मुलाकात करने के लिए तेजस्वी यादव सीधे एक अन्य मार्ग में है मौजूद। जो बातें होगी वो भी हम कोशिश करेंगे तेजस्वी यादव से बात करने की। हालांकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सुबह ही एक बड़ी बात कही थी, उन्होंने कहा है कि रिपोर्ट जारी होने के बाद नौ दल जो कि सर्वसम्मति से विधानसभा में प्रस्ताव पारित किया था उसकी बैठक होगी। तेजस्वी मुख्यमंत्री ने इस बात को कहा है। क्या कुछ निकल कर आते हैं तो क्या कुछ बातें होती है वो भी सुनवाएंगे, लेकिन फिलहाल जो अपडेट है वो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। बड़ी नेशन के साथ नमस्कार।